वेलकम टू फिट गनेशा मग, कठोर तो मगने फणगारवा माटे आज आपने स्टेप बाई स्टेप प्रोसेस जोई सु तो संखी पेला मगने आपने बराब बर पाणी थी धोवाना चे हवे तमें एक वस्तों मार्क कर जो अहीं जे मगनी क्वान्टिटी छे आटली छे जे फणगारी यां पछी आटली बधी थाई जसे तो अहीं अर्दी वाटकी द लीथा छे मग, तो त्यारे फणगार से एमा ती फणगाफूट से एले दोड वाटकी जेटला थाई जसे तो सथी बेला तो मग ने आपने बराब बर चुखा करवानाचे वधरानों पाणी काड़ी देईसु अने फरीस्ती एक वखत आरीते धुई लेईसु हवे आपने मग ने पलाडवा माटे मग करता त्रोन घणू पाणी राकीसु आपने पाणी नी क्वएंटिटी थोड़ी वधरेज राखवानी चे कराण के मग जेंजें पलाड से हवे तमारे मग ने 5-6 कलाड़ माटे पलाडवानाचे 5-6 अवर्स तो 5-6 कलाड़ माटे आपने आरीते धाकी ने पलाड़ी राकीसु मग ने पांच थी 6 कल्लाक पछी आपने चेक करी सू तो आ रीतने मग एकदम फूली गया हसे अने सोफ्ट थेई गया हसे तमें दबाउसो तो आ रीतने इजीली तूटी जासे आंगडी थीज तो बस आ रीतना आवे मग थाई एटले आपणे तेमाथी वधरानू पाणी काड़ी देशू आ पाणी ने तम्हें प्लांट्स माँपन नाखी सको छो अथफा तम्हें पी पन सको छो हवे जस्ट्रू तमने डिफ्रेंस बतावचू आ नौर्मल मग छे जे मगना दाणा होई छे कठोड मा अन्ने आ आपणे पलाडेला मग छे बन्ने मा केटलो डिफ्रेंस छे तम्हें जोई सको छो मगनी साइज छे ए अधी घणी वधी गई छे तो बस आपणे आटला पलाडवाना छे मग जिहां सुधी तेनी साइज आर इतनी ना थाई जै अन्ने तम्हें दबावो तो इजीली तूटी ना जै आटला मग थाई एना पछी हवे आपणे गर्णी मा एकदम पातलो कोटन नो कटको राखी सु एकदम पातलो चे तम्हें अन्ने एकदम हलके टाइट पोटली नथी वांधवानी कारण के ज्यारे आनी अंदर फण का फुट से एटले इने जग्या जोईसे एटले आपणे एकदम आरीते आता में जोईसा को चो पोटली चे भीनीत थाई गई चे अन्ने आपणे एज भीनू वासन यूज करिये च पंदर थी अधार कल्लाक नी पंदर थी अधार कल्लाक नी पंदर थी अधार कल्लाक सुधी आने आपणे आज रीते खुल्लू राकी सु जो ये तो तमे आने अर्धू धाकी पन सको चो पन आखे आखू आपणे नथी धाकवानू आपणे आरीते अर्धू धाकी सु जरू जरूर लागे तो अधार कल्लाक पछी आपड़े चेक करी सू कपड़ू छे तमें बेत्रण तीवस यूज कर सो एटले आरी ते तेना पर डागा थाई जसे कारण के मग माथी ग्रीन कलर थोड़ो डार्क ब्राउन कलर निकरतो होई छें पाणी नो कलर पन तमें जोएलो अधार कल्लाक आ रीते कोटन मा बांधेला राक्सो तो एना पजी तमें जोई सको छो अल्मोस्ट बाउल भराई गउचे पोणा भागनू बाउल भराई गउचे त्रों गणी क्वांटिटी थाई गई छे जे शरू आतमा आपने महग पलाडेला एना करता त्रों गणा थी पन वधार एक क्वांटिटी थाई गई छे औने एकडम सरस तमें जोई सको छो फण गा फूटी गया छे आने अपने काड़ी देई सु धीरे धीरे एकडम सरस फणगा फुटिया छे हज्जू पन अधार कल लाग थी पन वधारे तम्हें आने राखी सको छो 20 कल लाग सुदी तम्हें मैकसिमम आने राखी सको छो फणगा फुट वा माटे तो एकडम सरस रिजल्ट आउसे तो नॉर्मली जो तमारे धारोके सोमवारे सवारे नौ वागे तमारे मग खावा छे फण घावा होई तो तमारे शिद्यूल के रिते गोठाओ पड़े तो रवी वारे सवारे नौ वागे तमारे मग पलाडवा पड़े रवी वारे सवारे 9 वागे मग पलाडवाना अने रवी वारे बपोरे 2 वागे आपड़े मगने आरीते कोटन ना कपड़ामा पलाडेला मगने आरीते कोटन ना कपड़ामा आपड़े पोटली बांदी दैसू रवी वारे बपोरे डे अत्वातो त्रोण वागे एना बची सिद्धू सोमवारे तमें सवारे जोसो तो आर इते एकदम सरस फणगा फुटी गया हसे 9 थी 10 वाग या सुदी तो आने मग ने फणगा एकदम आर इते लामबाने सरस फुटता 24 गलाग जेकलो समय थाई चे मग पलाडिया पछी नी प्रोसेस नी वाद करू छो तो तमारे ज्यारे पड़ फणगा रेला मग खावा होई एना 24 गलाग पहला तमारे आ रिते मग पलाडी ने तेनी पोटली बांदी ने प्रिपेरेशन करवी पड़े आना माटे बीजी कोईज डबबानी केक बीजी कोईज प्रोसेस नी जरूर नाती एकदम नैचरल रीते फणगा फुटेला छे तो आँ फणगा जे फुटेला मग होई एमा तमने खबर जैसे भरपूर प्रामाणमा नुट्रिशन्स होई छे अन्या एकदम लाइफ फूड लाइफ फूड एकदम नाचरल छे आमा आपड़े बाफिया नथी अथवा तो पछे आपड़े वगारियू नथी उपर ती कोई मसाला नथी एड करिया अन्ये भरपूर प्रामाणमा पोशक तत्वो थी आमा थी मड़ी रेचे पोशक तत्वो नी जो वाद करिये फणगा तो एमा थी आपड़ने विटामीन A, B, C, E मड़े छे भरपूर प्रामाणमा ते सिवाए आपड़ने पोटेशियम, आयन, कैल्सियम औने भरपूर प्रामाणमा प्रोटीन पन मड़ी रेचे बद्धाने खबर जसे के मगमा भरपूर प्रामाणमा रोग प्रतिकारक शक्त रहे ली छे आपड़ी I'm Jupiter Power ने वधारे छे एटले कि I'm Spirit Power ने वधारे ये आपड़ने कोई पन नाना मोटा रोग ठता होई तो तेनी सामय लड़वानी शकती आ मग आपे छे आपड़ने ज्यारे प्र मानस मांदू पड़े तो ड्क्टर हम्मेशा एक सजेस्ट करे के फण खाओ आपण गारेला मग खाओ ठाएंके ज्यारे आपणे बीमार थाई एकल आपणे इम्यूनीटी सिस्टम डाउन थाई जाई छे आपणे शक्तिनी भर्पूर जरूरिया थोई छे तो ज्यारे मांदगी मां थी आपणे बहर आविये एकल आपणे एकदम अशक्त होई ये तो शक्ती मेडवा माटे अने ड्रोग प्रतिकारक शक्ती वधरवा माटे डॉक्टर घणी वकत सजेस्ट करे छे के तमें बाफेला मख खाओ, फणगारेला मख खाओ तो बस एनू आज रीजन छे के आमा थी आपने भरपूर प्रमाण माँ प्रोटीन, विटामेंज, आयन, कैल्सियम, इम्मुनिटी, पावर आपने मडे छे अने एना लीदेज डॉक्टर आटलू सजेस्ट करे छे, कारण के जे शरीर ने जोईये छे ए बद्धू जापे छे आ मख, अने जे नथी जोईतू ए फैट, तो ए फैट छे, तो ए मख माथी, फणगारेला मख माथी सउथी ओच्छा प्रमाण मां मडे छे, अने परोंट पन मग माती सउथी ओच्छा प्रमाण मां मडे छे, एटले जो तम्हें वेट लोस करवानू प्लान करता हो, तो तम्हारा माटे बेस्ट ओप्शन चे मग, आटली कॉंटिटी मां जहारे तम्हें मग खाओ, एटले तम्हारे दाढ भाद, शाक, रोटली कसित खाव पनी जरूर ना थी, आटली जे कॉंटिटी जहे, एट अमारी त्रोंड रोटली, शाक, अने दाढ भाद बराबर छे, अने आमाती तमने फेट एकदम उच्छी मर से, कॉलेस्ट्रोल एकदम उच्छी मर से, पन सउथी वधारे मर से तो फाइबर, येस, मगमा फाइबर भर पूर प्रामाण मा होई छे, फाइबर होई, एटले तमने कबजियात जर्राए ना रे, अने वेट लोस पन सरस्थाई, फणगारेला मगमा आ रहेला फाइबर थी, पाचन क्रिया पन एकदम सरस्थाई छे, तो फणगारेला मग छे, ए तमारा शरीर नी पाचन क्रिया ने पन एकदम सरस्थ तंदूरस्थ राखे छे, तो मगना आ फाइदा जानिया पची कदाच तमें जोब करता हो तो ओफीस आरी ते डब्बा मा भरीने लई जाई सको छे, अने ज्यारे भूख लागे, त्यारे बीजो कोई नास्तो करवानी जग्याए खाली बे चमची तमें फणकारेला मग खासो तो पन तमने एकदम एमाधी एनरजी मड़ से औने फूर्ती पन वच्छे काम करवा माटे, तमारों शरीर पन कम जोर नहीं रहे से, औने आ मग तमें काचे काचा आवा खासो तो पन एकदम मिठा लाग से, तमने गम से चावी चावी ने खावानो, ग आपणे आ वस्तु खरेखर फॉलो करवी जोई है, औने फणकारेला मग तमने जर्राए नुक्षान नथी करता, नाना बाड़ो कोने पन तमें सवारे नास्ता माँ फणकारेला मग आपी सको चो, तो आजना आवातावरण माँ ताव, इन्फेक्षन, एना ती बच्वा आपणे खरेखर आपणा शरीर मां इम्यूनिटी, पावर वधारवानी जरूर छे, तो रोज आरीते खासो तो जरूर तमने फरक लाग से, तो आटला बदा बेनिफिट्स जानिया पछी, एक वखत तो तमें मग जरूर फणगार जो आरीते, औने एक वखत जरूर टेस्ट कर सो, महिना सुधी तमें जरूर आरीते, खासो रोज थोड़ा-थोड़ा मग तो तमने जाते ज फील थसे, औने जो वेट लोस माटे तमें प्लान करता हो, तो तो तमने खास रेकमेंड करीस, आट्राई करवा माटे, तो थैंक्यू,